नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel money of digital news M D N पर। दोस्तों बात करने वाले हैं G V K power and infrastructure limited stock के बारे में। सो गाइस, कंपनी के क्यू वन के जो लेटेस्ट रिजल्ट्स है वो ऑलरेडी जारी हो चुके हैं और इस रिजल्ट के लिए कंपनी को कितना प्रॉफिट हुआ है, कितना लॉस और कंपनी ने डिविडेंड बोनस कुछ अनाउंसमेंट किया है या नहीं। तो अभी प्राइस पर अगर चर्चा की जाए तो आज लोअर सर्किट पर मार्केट क्लोज हुए थे, पर अभी कंपनी के जो क्यू वन के जो लेटेस्ट रिजल्ट है वो ऑलरेडी जारी हो चुके हैं। फिलहाल कंपनी का स्टैंड अलोन डेटा और कंसोल जो डेटा है, कंसोलिडेट जो डेटा है वो दोनों जारी किए हैं। तो मैं आप लोग के साथ दोस्तों जो शेयर कर रहा हूँ डेटा वो कंसोलिडेट डेटा जारी जो शेयर करने वाला हूँ। फिलहाल कंपनी का डेटा मेंशन जो किया गया है लाख के अंदर मेंशन किया गया है और फिलहाल कंपनी के अंदर अभी चर्चा की जाए कंपनी के दोस्तों इस रिजल्ट के लिए रेवेन्यू के, तो ओनली सेल्स से कंपनी के दोस्तों रेवेन्यू जो रिसीव्ड हुआ है वो यहाँ पे दोस्तों बाईस हज़ार तीन सौ पचानवे लाख का रेवेन्यू रिसीव्ड हुआ है। अब इसे करोड़ में कन्वर्ट किया जाए तो दो सौ तेईस करोड़ का रेवेन्यू इस रिजल्ट के लिए कंपनी का रिसीव्ड हुआ है, जो काफ़ी शानदार रेवेन्यू रहने वाला है। क्योंकि पिछले रिजल्ट के अंदर अगर हम चर्चा करें क्यू फोर के रिजल्ट पर, तो क्यू फोर के रिजल्ट में कंपनी का रेवेन्यू दोस्तों उम्मीद से ज़्यादा कुछ हुआ नहीं था, ओनली छः हज़ार आठ सौ सत्तर लाख का दोस्तों नजर आया था। तो इस रिजल्ट के लिए कहीं ना कहीं काफ़ी शानदार जो रिकवरी है वो नजर आई है। कहीं ना कहीं दोस्तों एक शानदार प्रॉफिट बुकिंग का जो डेटाबेस है वो फिर से नजर आया है। पर जो दोस्तों यहाँ पे देखने को मिला था जो दो हज़ार तेईस का क्यू वन का जो रिजल्ट था उसके अंदर कंपनी की दोस्तों सेल यहाँ पे जो रेवेन्यू की अगर चर्चा की जाए तो पचास हज़ार छत्तीस लाख की नजर आई थी। पर इस पिछले क्यू वन के मुकाबले इस क्यू वन में दोस्तों कंपनी का जो रिजल्ट है वो थोड़े कमजोर नजर आया है। फिलहाल कंपनी तो उतार चढ़ाव भी अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं काफी ज्यादा नजर आए, पर कंपनी का इस रिजल्ट के लिए दोस्तों जो प्रॉफिट नजर आया है वो काफी शानदार रहने वाला है, जो चार करोड़ सत्तासी लाख का यहाँ पे होने वाला है। चार सौ सत्तासी लाख का कंपनी का इस रिजल्ट के लिए प्रॉफिट होने वाला है। तो करोड़ में अगर इस चीज को कन्वर्ट किया जाता है तो चार दशमलव चार करोड़ सत्तासी लाख का कंपनी का इस रिजल्ट के लिए प्रॉफिट होने वाला है। पौने पांच करोड़ का कंपनी का प्रॉफिट नजर आया है, जो काफी शानदार प्रॉफिट रहने वाला है। अब कंपनी के बेसिक फंडामेंटल पर अगर बात करें तो बेसिक डेटाबेस में दोस्तों कंपनी का सबसे पहले मार्केट कैप अगर हम रीड करते हैं तो कंपनी का दोस्तों मार्केट कैप काफी शानदार निकल के आएगा, जो सात सौ चार करोड़ का रहने वाला है। पर दोस्तों इससे भी जो शानदार और निराशाजनक वाला दोस्तों जो डेटा है कंपनी का दोस्तों कर्ज है। कंपनी के ऊपर दोस्तों छियालीस सौ करोड़ का अभी वर्तमान में कर्ज रहने वाला है। तो इस वजह से कहीं ना कहीं दोस्तों इस कंपनी की जो समस्याएं हैं, थोड़ी सी जो चिंताएं हैं वो बढ़ती हुई नजर आ रही है। क्योंकि दोस्तों कंपनी के अंदर अगर देखा जाए तो कर्ज सबसे मोटी चीज है, पर कर्ज मोटी चीज है पर दोस्तों प्रमोटर्स की होल्डिंग भी काफी स्ट्रॉन्ग है, जो चौवन दशमलव दो प्रतिशत की रहने वाली है। वो कंपनी का दोस्तों एनुअल जो प्रॉफिट है वो दोस्तों सालाना जो प्रॉफिट है दो सौ ग्यारह करोड़ का रहने वाला है। देनदारी अभी के टाइम अगर देखा जाए तो चार हजार करोड़ की रहने वाली है, तो ये काफी बड़ी रहने वाली है। साथ ही साथ दोस्तों कंपनी का जो मुख्य बिजनेस है जिसमें दोस्तों कंबाइंड साइकिल पावर प्लांट है, गैस जैसे और थर्मल कोयल जैसे दोस्तों हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट कंपनी का दोस्तों मुख्य बिजनेस होने वाला है, जो आगे चलकर दोस्तों एक बढ़िया डेटाबेस के तौर पर जाना जा सकता है, क्योंकि इस सेक्टर में दोस्तों अभी आने वाले दस साल के लिए दोस्तों काफ़ी स्ट्रॉन्ग ग्रोथ होने वाली है, काफ़ी बढ़िया बिजनेस जो मॉडल है वो तेज़ी से बढ़ने वाला है। तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं काफ़ी पॉजिटिव नज़र आ रही है इस कंपनी के लिए। फिलहाल कंपनी का दोस्तों ई पी एस रेट थोड़ा नेगेटिव है, कंपनी के दोस्तों आर ओ सी देखने को पॉजिटिव नजर आ रही है। कंपनी में दोस्तों अभी के टाइम स्टॉक्स भी जनरेट नहीं हो रही, तो कर्ज की सबसे मोटी समस्या है, तो इस वजह से कंपनी की दोस्तों अभी के टाइम स्टॉक्स भी जनरेट नहीं हो रही है। पर कंपनी का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, तो इस वजह से कहीं ना कहीं रिकवरी आने वाले टाइम में नजर आ सकती है। पर पिछले एक साल के अंदर कंपनी का रिटर्न काफ़ी कमजोर रहने वाला है, जो चौदह फीसदी का ही रहने वाला है, जो काफ़ी चिंताजनक डेटा रह सकता है। क्योंकि इस प्राइस पॉइंट पर अगर कंपनी का दोस्तों जो टॉप प्राइस अगर हम चेक करें तो दोस्तों कंपनी का टॉप प्राइस सत्रह रुपये होने वाला है पिछले वन ईयर के अंदर, जो काफ़ी स्ट्रॉन्ग प्राइस थी। पर दोस्तों कहीं ना कहीं इस स्टॉक में यहाँ पे लास्ट टाइम अगर बात की जाए आठ फरवरी से वर्तमान टाइम तक, तो इस लेवल पे दोस्तों इस स्टॉक पे ऑलरेडी गिरावट काफ़ी ज़्यादा हो चुकी है, जो लगभग बहत्तर प्रतिशत की गिरावट ऑलरेडी इस स्टॉक पे हो चुकी है। तो ये आंकड़े चौंका देने वाले हैं। पर कहीं ना कहीं लास्ट पाँच सालों का रिटर्न अगर देखा जाए तो वो भी नेगेटिव नजर आने वाला है। तो ये चीज़ें भी दोस्तों काफ़ी वीक है और कंपनी का मैक्सिमम टाइम का जो डेटा है वो भी वीक नजर आने वाला है। पर कंपनी दोस्तों बारह अगस्त दो हज़ार बाईस में दोस्तों मार्केट में लिस्टेड हुई थी। उस टाइम प्राइस इस स्टॉक की पाँच रुपये सत्तर पैसे थी। उसके बाद अगर देखा जाए तो कहीं ना कहीं एक अच्छी तेजी देखने को नजर आई, जो लास्ट टाइम ही देखने को नजर आई थी। तो इस प्राइस पॉइंट के बाद कहीं ना कहीं दोस्तों एक उतार चढ़ाव इस स्टॉक पे ज़्यादा नजर आए, जो चिंताजनक रहे हैं। पर अभी आने वाले टाइम में कंपनी एक अच्छे खासी रिकवरी की जो ग्रोथ है वो हमें दिला सकती है, क्योंकि कंपनी का बिजनेस मॉडल काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो इस वजह से कंपनी के डेटाबेस में एक सुधार जो है वो काफ़ी बढ़िया रहने वाला है। रही बात दोस्तों इस रिजल्ट के लिए डिविडेंड बोनस की, तो कंपनी इस रिजल्ट के लिए दोस्तों कोई भी dividend bonus stock split right से कुछ भी अनाउंसमेंट किया नहीं है। तो ये चीज़ें दोस्तों अभी तक की कोई भी दोस्तों अपडेट अगर देखा जाए तो इन चीज़ों पर कंपनी के इस रिजल्ट पे कोई भी अपडेट जारी हुई नहीं है, इस रिजल्ट में अनाउंसमेंट नहीं हुई है। तो क्लियरली मैं पहले आप लोग को क्लियर कर दूँ, फिर बाद में दोस्तों आप कमेंट मत करना कि कंपनी ने इस रिजल्ट के अंदर डिविडेंड बोनस या पे आउट किया है या नहीं। तो फिलहाल उम्मीद करता हूँ जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, एनालिसिस करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय श्री कृष्णा। Thanks for watching this.